दोस्तों, आपको याद होगा कि सीजन वन में कितने ही सारे स्टार्टअप्स आए थे जो कि कोई भी नंबर का मुंह मांगा वैल्यूएशन मांग लेते थे। 300 करोड़, 400 करोड़, जो भी नंबर आए मुंह में बस बोल दिया करते थे। गोपास 56 आइसक्रीम के एंटरप्रेन्योर ने तो 1200 करोड़ रुपए का वैल्यूएशन मांगा था, जो कि कोई भी एचएनआई नहीं दे सकता, इवन शार्क्स तो बिल्कुल नहीं। कुछ कुछ स्टार्टअप्स तो प्री रेवेन्यू होने के बावजूद भी ये वैल्यूएशन मांग लेते थे। अब क्योंकि वो पहला सीजन था तो बिना लॉजिक के, बिना समझ के एंटरप्रेन्योर्स जो मन में आए बोल दिया करते थे और बदले में शार्क्स भी उन्हें खोल देते थे। अब इस सीजन में वापस से फिर एक ऐसा startup आया है जिसका नाम है हुड। उन्होंने अपने startup की वैल्यूएशन 600 करोड़ रुपए लगाई है। हुड एक new age pseudonymous social network है और हुड असल में उसका नया नाम है। उन्होंने अपना नामकरण करवाया, पहले उनका नाम जोर्रो हुआ करता था। इतना ही नहीं दोस्तों, अगर आपने इनके इन्वेस्टर्स की लिस्ट देखी ना तो आपके तोते उड़ जाएंगे, इसकी हम खुद गारंटी देते हैं। हुड के फाउंडर्स ने ट्विटर पर Shark Tank की जम के बजाई थी और इसके बावजूद उन्हें शार्क से ऑफर मिली। तो ऐसी क्या वजह थी कि इतनी भारी भरकम वैल्यूएशन होने के बावजूद शार्क्स ने इन्हें ऑफर दी, और क्या इनमें और सीजन वन के एंटरप्रेन्योर्स में कोई खास फर्क था? आज की वीडियो में हम हुड और उसके फाउंडर्स का सफर जानेंगे। ये वीडियो हमने Netspaceindia के साथ मिलकर बनाई है, जिसके बारे में हम बाद में बात करेंगे, तो वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। हमेशा की तरह StartupAnalyst पर आपका स्वागत है, जहां हम बिजनेस स्टार्टअप्स और एंटरप्रेन्योरशिप से जुड़े वीडियोस बनाते हैं। हुड के फाउंडर्स हैं जसवीर सिंह, दीपक कुमार और अभिषेक अस्थाना उर्फ गब्बर सिंह। अभिषेक अस्थाना ट्विटर पर जानी मानी हस्ती हैं और गब्बर सिंह उनका ट्विटर यूजर नेम है। उन्होंने Symbiosis Institute of Business Management से अपना एमबीए पूरा किया। उन्होंने सैमसंग इंडिया, पिडिलाइट इंडस्ट्रीज और फ्री चार्ज में काम किया। उसके बाद उन्होंने जिंजर मंकी नाम का एक startup भी शुरू किया और एक साल में एक मिलियन डॉलर के एनुअल रिकरिंग रेवेन्यू तक स्केल किया। जिंजर मंकी एक एड एजेंसी है जिसने Durex, MobiKwik, Colgate, MPL, Urban Company, Edelweiss जैसी कंपनीज के साथ में काम किया। जसवीर सिंह हुड के सीईओ हैं। उन्होंने 2009 में आगरा के doctor B R Ambedkar university से मैथमेटिक्स में बैचलर ऑफ साइंस पूरा किया। उन्होंने 2012 में गाजियाबाद के Institute of Technology and Science से ग्रेजुएशन पूरा किया। जसवीर सीरियल एंटरप्रेन्योर है, यानी कि हुड उनका पहला बिजनेस नहीं है। इससे पहले भी वो बिजनेस बहुत सारे कर चुके हैं। Spare housing dot com, quick stay उनके कुछ कंपनीज के नाम है जहां से उन्होंने एग्जिट ली है। उनके तीसरे को फाउंडर हैं दीपक कुमार, जो कि हुड के सीईओ हैं। वो जम्मू के श्री माता वैष्णो देवी यूनिवर्सिटी से कंप्यूटर साइंस के स्टूडेंट हैं। इन शॉर्ट, पैरेलल डॉट्स और ब्लैक बेल्ट हेल्प जैसी कंपनीज में उन्होंने सॉफ्टवेयर डेवलपर का काम किया। जसवीर सिंह ने 2020 में दीपक कुमार की मदद से डॉट रिव्यू शुरू किया, जहां फाउंडर्स दूसरे फाउंडर से इन्वेस्टर्स के बारे में बात कर सकते हैं और अपने एक्सपीरियंस से शेयर कर सकते हैं। कॉन्सेप्ट वाइज देखा जाए तो हुड और इसमें काफी समानता है। जब उन्हें और भी ज्यादा एंगेजमेंट मिलने लगा, उन्हें आइडिया आ गया था कि कोई भी बड़ी चीज हो सकती है तो सिर्फ इन्वेस्टर्स और फाउंडर्स तक प्रोजेक्ट को सीमित नहीं रखना चाहिए। उनकी मुलाकात गब्बर सिंह यानी कि अभिषेक अस्थाना से हुई, जो ऑलरेडी ट्विटर पर वायरल थे। स्यूडोनॉमस का मतलब असली नाम छिपाकर कोई भी बना बनाया नाम हो सकता है। जैसे अभिषेक अस्थाना खुद गब्बर सिंह नाम को इस्तेमाल करते हैं और उनके ट्विटर पर 1.4 मिलियन फॉलोअर्स हैं। उन्होंने आखिरकार 2021 में हुड शुरू किया। साइन अप के वक्त कॉन्टैक्ट को सिंक करने पर आपके कॉन्टैक्ट्स के लोग होंगे, लेकिन कोई फर्जी नाम से। आप किसी ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो जहां अलग अलग टॉपिक्स की बातें होती हैं, खासकर वो बातें जो नाम डिस्प्ले होने के डर से आप नहीं कर पाते। और ये सब करने के बाद उन्होंने जून 2022 में इसे लॉन्च किया। अब यहाँ Social Media का गेम समझना जरूरी है। शेयर चैट, कू, चिंगारी, जोश, फ्लिक, मोज, ऐसे बहुत सारे कई made in India social media apps हैं, पर फेसबुक, इंस्टाग्राम, स्नैपचैट और फॉरेन ऐप्स के सामने हमारे ऐप्स कम पड़ जाते हैं। इंडिया में शेयर चैट जैसे ऐप्स का यूएसपी है कि वो देश के अलग अलग भाषाओं से सोशल नेटवर्क बनाना, इंग्लिश के अलावा तमिल, हिंदी, मराठी, तेलुगु, मलयालम, गुजराती भाषा बोलने वाले लोगों को सोशल नेटवर्क बनाने में मदद मिलती है। इंडिया के बाहर के मार्केट्स में लॉन्च करने में और भी परेशानी होती है, क्योंकि उन मार्केट को समझना भी जरूरी है। लेकिन तीन महीने पहले इंडिया के एक ऐप ने ये कारनामा करके दिखा दिया। बेंगलुरु में बसी ट्विटर की इंडियन राइवल कंपनी कू को 21 नवंबर को ब्राजील में लॉन्च किया गया और लॉन्च के 48 घंटों में ऐप पर एक मिलियन यूजर्स आ गए और एंड्रॉइड और एप्पल ऐप स्टोर दोनों पर नंबर वन पर ट्रेंडिंग कर रहा था। कई ब्राजीलियन सेलिब्रिटीज जैसे कि रोसाना हरमन और बाबू संताना ने भी कू ज्वाइन किया और इस तरह इसके वायरल होने की वजह थी कू। इस नाम का कुछ और ही मतलब है। पुर्तगीज में मतलब होता है कमर के नीचे का हिस्सा। अब यानी आप समझ ही गए होंगे उस हिस्से को भी कू कहते हैं और इसीलिए ब्राजील की जनता इस पर लोटपोट हो गई। अब मजेदार बात यह भी है कि अश्नीर कू में भी इन्वेस्टर हैं। जरूर अश्नीर के दिमाग में कुछ दाल पक रही है। एनीवेज, अब हर कोई तो कू जितना खुश नसीब नहीं होता है ना, लेकिन किसी महान आदमी ने कहा था कि नसीब नहीं तो क्या हुआ, साथ में इन्वेस्टर तो है। दोस्तों, इंडिया के सबसे बड़े यूनिकॉर्न फाउंडर्स हुड के इन्वेस्टर्स के लिस्ट में हैं और शायद ये गब्बर सिंह के नेटवर्किंग का ही नतीजा हो सकता है। अश्नीर तो है ही, साथ में पेटीएम के फाउंडर विजय शेखर शर्मा, क्रेड के कुणाल शाह, ओयो के फाउंडर रितेश अग्रवाल, ग्रो के फाउंडर ललित केशरे, जोमैटो के फाउंडर गौरव गुप्ता, नजारा गेमिंग के फाउंडर नीतीश, ऑफ बिजनेस के फाउंडर आशीष और रुचि कालरा हुड में इन्वेस्टर हैं। और भी बहुत सारे हैं, पर इतने भी काफी हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि इस लिस्ट में इंडिया के सबसे बड़े एंटरप्रेन्योर्स हुड के दावत पर बैठे हैं। अब ऐसा समझ लो कि इंडिया के यूनिकॉर्न फाउंडर्स मिले और उन्होंने साथ में मिलकर पैसे लगा दिए। इतनी बड़ी बैकिंग होना बिजनेस की दुनिया में बहुत बड़ी बात है। जब ऐसे यूनिकॉर्न फाउंडर्स की फौज आपके पीछे खड़ी हो तो आगे जाकर फंडिंग उठाते वक्त इन्वेस्टर्स खुद सामने से पैसे देते हैं, क्योंकि अगला इन्वेस्टर भी सोचता है कि जाहिर सी बात है कि उन फाउंडर्स ने कुछ तो सोच समझकर पैसे लगाए होंगे ना। लेकिन शार्क्स, खासकर अमित जैन ने ऐसा नहीं होने दिया। जैसे जैसे सवाल जवाब का सिलसिला आगे बढ़ा, शार्क्स को पता चला कि फाउंडर्स ने अभी तक हर चीज के ऊपर सोचा ही नहीं है। इनफैक्ट बहुत सारा काम होना तो अभी बाकी है। उन्हें अपने बिजनेस के नंबर्स जैसे कि वायरलिटी कोफिशिएंट पता ही नहीं था। वायरलिटी कोफिशिएंट मतलब एग्जिस्टिंग पुराने कस्टमर से कितने नए कस्टमर्स आ रहे हैं। और ये बात साफ हो गई जब अभिषेक ने शार्क्स को बताया कि वो आईआईएम अहमदाबाद भी जाने वाले में हुड को प्रमोट करने। पीयूष का मानना था कि अगर इतनी वायरलिटी होती तो लोग खुद ही आने चाहिए थे ना। ऊपर से ये प्री रेवेन्यू भी थे। हालांकि टेक में खासकर Social Media में खेल थोड़ा सा अलग होता है और वो हम आपसे आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन बिना वायरल एंगेजमेंट के 600 करोड़ रुपए वैल्यूएशन तक पहुंचने का कोई सवाल ही नहीं था, सेंस ही नहीं बनता था। तो अमित, अनुपम और नमिता फाउंडर्स के जवाबों से कुछ ज्यादा इंप्रेस नजर नहीं आए और एक एक करके बाहर हो गए, लेकिन पीयूष और अमन उन्हें एक मौका देना चाहते थे। आखिरकार 112 करोड़ के वैल्यूएशन पर हुड ने डील पक्की कर ली और इसमें 60 लाख 0.54% के बदले रेज किए और बाकी के 60 लाख का उधार लिया। Shark Tank पर जितने भी ई कॉमर्स बिजनेस आते हैं, ये सब अपने अपने डोमेन रजिस्टर करते हैं, सबका खुद का website होता है। अगर आप भी अपनी website शुरू करना चाहते हैं तो Netspaceindia आपका one stop shop है। एक website चालू करने के लिए आपको डोमेन नेम के साथ वेब होस्टिंग की भी जरूरत पड़ती है। Netspaceindia के लिनक्स होस्टिंग प्लान में आपको वेब होस्टिंग के साथ डोमेन नेम भी मिलता है। इनके सारे प्लान मेलवेयर से प्रोटेक्टेड होते हैं। एक्रोनिक्स भी बैकअप के साथ आता है ताकि आपकी website गलती से डिलीट हो गई तो आप website को रीस्टोर कर सके बिना किसी शुल्क के। इनके हर प्लान में आपको एसएसएल सर्टिफिकेट भी मिलेगा जिससे आपकी website एकदम सिक्योर रहेगी। और यदि आप मौजूदा Netspaceindia ग्राहक हैं तो फिर एक रुपए में हमारे स्पेशल Coupon Code वन रुपीज का यूज करके आप डोमेन भी ट्रांसफर कर सकते हैं। जी हाँ, सिर्फ एक रुपए में। तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाइए और हमारे स्पेशल Coupon Code startup से लिनक्स शेयर्ड होस्टिंग और विंडोज शेयर्ड होस्टिंग पे 10% तक के डिस्काउंट पाइए। हुड को कई चीजों पर ब्रेनस्टॉर्म करना चाहिए और उनके पिच से लग रहा था कि वो होना बाकी है। Social Media की दुनिया में एक बहुत बढ़िया कोट है, if the service is free you are the product. तो बात रेवेन्यू की नहीं, अटेंशन और मैट्रिक्स की होती है। हुड ने भी टैंक में रेवेन्यू की बात ही नहीं की। उन्होंने अपने एंगेजमेंट नंबर्स बताए थे कि उनके प्लेटफॉर्म पर 5000 ग्रुप्स हैं, साढ़े सात लाख यूजर्स हैं और इनमें से दो लाख चालीस हजार मंथली एक्टिव यूजर्स हैं और साठ हजार डेली एक्टिव यूजर्स हैं। इसमें भी पर थ्रेड एंगेजमेंट अलग है क्योंकि किसी एक टॉपिक के बारे में लोग कितनी बातें कर रहे हैं, इससे टॉपिक का सेंसेशनलिज्म पता चलता है। हुड का मानना है कि फर्जी नाम होना उन्हें बहुत बड़ा बना सकता है और अब वो यूएस में उतरना चाहते हैं और शायद इसीलिए वो Shark Tank में भी इतनी बड़ी वैल्यूएशन लेकर आए थे। उन्होंने 45 दिनों में ग्रोथ की स्पीड को देखकर ये वैल्यूएशन रखा, लेकिन उनके वैल्यूएशन के अलावा भी कई सारी बातें हिली हुई हैं। पहली बात, स्यूडोनोमस होना कोई बड़ी बात नहीं है। ट्विटर, रेडिट, फोर चैन जैसे प्लेटफॉर्म ऑलरेडी इस तरकीब का इस्तेमाल करते हैं। टिकटॉक दुनिया का fastest growing social media app है। सुर, इसकी पेरेंट कंपनी बाइटेंडेंस दुनिया का सबसे महंगा startup है, लेकिन टिकटॉक काफी एआई ड्रिवन तरकीबों से इस मुकाम पर पहुंचा है। दूसरे कई Social Media कंपनीज फिलहाल पाइवट कर रहे हैं। जब मस्क ने ट्विटर को 44 बिलियन डॉलर में खरीदा था तो वो ट्विटर को फ्री स्पीच का प्लेटफॉर्म बनाना चाहते थे। 9 फरवरी को ट्विटर ने अपना premium subscription service Twitter Blue को इंडिया में लॉन्च किया। ट्विटर ब्लू से ब्लू टिक ऐड होगा और ट्वीट्स को भी एडिट कर सकते हैं, लंबे वीडियोस डाल सकते हैं, पर सबसे अहम बात 50% एड्स भी कम होते हैं। website यूजर्स को हर महीने छह सौ पचास रुपए चुकाने होते हैं और एंड्रॉइड या फिर आईओएस ऐप यूजर्स के लिए ये रकम होती है नौ सौ रुपए। यानी कि इस सब्सक्रिप्शन मॉडल में एडवर्टाइजिंग रेवेन्यू वो धीरे धीरे कम करना चाहते हैं, वो उनका मेजर इनकम सोर्स नहीं रहेगा। और सिर्फ 10 दिन बाद मेटा के फाउंडर मार्क जुकरबर्ग ने भी मेटा वेरीफाइड लॉन्च किया। मेटा के नीचे फेसबुक, इंस्टाग्राम, मैसेंजर जैसे Social Media ऐप्स आते हैं। तो दोस्तों, आज या कल हुड को इसके बारे में सोचना ही पड़ेगा। खैर, आज के लिए फिलहाल इतना ही। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ऐसे ही टॉपिक्स पर वीडियो देखना पसंद है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।